Hello and welcome to your own channel S M easy tech. is video mein ham log train के waiting list ticket के बारे में जानेंगे। वैसे तो दोस्तों waiting list ticket कई तरह का होता है, लेकिन हम is video में G N W L, T Q W L, P Q W L और R L W L ticket के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों हम इसे बिल्कुल प्रैक्टिकली जानेंगे और आप जिस ऐप में अपना टिकट बुक करते हैं आप उसे ओपन कर लेंगे। मैं यहाँ से इक्सिगो ऐप ओपन कर ले रहा हूँ और जहाँ से आप बुकिंग करते हैं दोस्तों उस ऑप्शन को क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे उन दो स्टेशनों का नाम टाइप कर लेंगे जहाँ से जहाँ तक आपको यात्रा करनी है और यहाँ पे डेट डाल लेंगे। उसके बाद से दोस्तों आप यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों उस डेट में उपलब्ध सभी ट्रेनें आपको दिख जाएंगी और आप जिस कैटेगरी में और जिस ट्रेन में टिकट बुक करना चाहते हैं उसे चेक कर लेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ये गोरखधाम ट्रेन है जो कि गोरखपुर से हिसार स्टेशन के लिए जाती है और इसमें भी सभी सीटें बुक हैं। अगर आप इसमें टिकट बुक करते हैं तो आपको वेटिंग टिकट मिलेगा। तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ये चार अक्टूबर में अगर आप टिकट लेंगे तो आपको वेटिंग टिकट मिलेगा। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है G N W L one six eight slash W L one zero six. तो यहाँ पे GNWL का मतलब होता है जनरल वेटिंग लिस्ट और यहाँ पे डब्ल्यू एल लिखा है दोस्तों, तो इसका मतलब इसका मतलब आप जानते ही हैं कि इसका मतलब होता है वेटिंग लिस्ट। अब दोस्तों हम जान लेते हैं कि G N W L ticket कब मिलता है या कब जारी किया जाता है। GNWL ticket उन यात्रियों के लिए जारी किया जाता है जो ट्रेन के प्रारंभिक स्टेशनों से या उसके आसपास के स्टेशनों से लंबी दूरी के लिए अगर टिकट बुक करते हैं और उनका टिकट वेटिंग में होता है।
जैसे गोरखधाम एक्सप्रेस जो कि गोरखपुर से हिसार तक जाती है, तो जो यात्री गोरखपुर या उसके आसपास के स्टेशन खलीलाबाद, बस्ती, गोंडा से लंबी दूरी के लिए जैसे नई दिल्ली, रोहतक, हिसार के लिए टिकट लेते हैं और उनका टिकट वेटिंग टिकट होता है, तो उनके टिकट पर GNWL लिखा होता है।
अब यहाँ पे जो नंबर लिखा है दोस्तों G N W L one six eight, तो यहाँ पे वन सिक्स एट का मतलब होता है कि G N W L category में कुल एक सौ अड़सठ टिकटें बुक हो चुकी हैं। उसमें से यहाँ पे अभी भी एक सौ छः टिकटें वेटिंग लिस्ट में हैं, यानी इसी कैटेगरी में जी एन डब्ल्यू कैटेगरी में अभी भी एक सौ छः टिकटें बाकी हैं। और अगर आप एक सौ अड़सठ में से एक सौ छः घटाते हैं तो कुल बासठ बचता है दोस्तों। तो यानी अब तक बासठ लोगों का टिकट है वो कंफर्म हो चुका है। और अगर आप इस कैटेगरी में अपना टिकट बुक करते हैं, यानी अब आप यहाँ चार अक्टूबर में अपना टिकट बुक करते हैं तो आपका जो नंबर होगा वो 107 होगा। यानी जब 107 लोग अपना टिकट कैंसिल करेंगे तो आपका भी जो टिकट है वो कंफर्म हो जाएगा। अब यहाँ पे जान लेते हैं कि T Q W L ticket क्या होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है T Q W L eighty two slash W L seventy two, यानी टी क्यू डब्ल्यू एल का मतलब होता है तत्काल कोटा वेटिंग लिस्ट। तो यहाँ पे जो तत्काल कैटेगरी है, जो तत्काल कोटा वेटिंग लिस्ट है दोस्तों, उसमें कुल 82, जी दोस्तों कुल 82 टिकटें बुक हो चुकी हैं और 10 लोगों का कंफर्म हो गया है। तभी यहाँ पे अभी भी 72 लोग बाकी हैं। अगर आप इस कैटेगरी में यानी यानी इस कैटेगरी में आप अपना टिकट बुक करते हैं तो जो आपका नंबर होगा वो 73 होगा और जब 73 लोगों का टिकट कैंसिल होगा तो आपका भी कंफर्म हो जाएगा। अब हम जान लेते हैं दोस्तों कि P Q W L ticket क्या होता है। तो अगर आप इसी ट्रेन का टिकट यानी गोरखपुर से लखनऊ के लिए लेते हैं तो आपको P Q W L category का वेटिंग लिस्ट टिकट मिलेगा। तो दोस्तों हम ज़रा इसको सर्च करके ही देख लेते हैं। बैक आ जाते हैं यहाँ से और हम यहाँ पे नई दिल्ली के स्थान पे लखनऊ सर्च कर लेते हैं और यहाँ से हम सर्च कर लेंगे दोस्तों। तो अब यहाँ पे वो सेम ट्रेन है, वही ट्रेन है, गोरखधाम ट्रेन है और हम इसका टिकट अब गोरखपुर से लखनऊ के लिए बुक करना चाहते हैं। और तो यहाँ पे ये दोस्तों, तो यहाँ पे हम स्लीपर पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है P Q W L sixty five slash W L sixty one. तो पी क्यू डब्ल्यू एल का मतलब होता है पूल्ड कोटा वेटिंग लिस्ट। तो इसका मतलब है कि इस कैटेगरी में 65 लोगों ने टिकट बुक कराया है और अभी भी सिक्सटी वन लोग वेटिंग लिस्ट में हैं, यानी इसका मतलब कि सिर्फ चार लोगों का कंफर्म हुआ है।
अब जान लेते हैं इस कैटेगरी का टिकट किन यात्रियों के लिए जारी किया जाता है।
P Q W L category का वेटिंग लिस्ट टिकट उन यात्रियों के लिए जारी किया जाता है जो ट्रेन के प्रारंभिक स्टेशन से आसपास के ही स्टेशनों तक यात्रा करने करते हैं या उस ट्रेन के प्रारंभिक और अंत के स्टेशनों के बीच में यात्रा करते हैं, तो उनके लिए दोस्तों P Q W L category का वेटिंग लिस्ट टिकट जारी किया जाता है। तो जैसे आप यहीं पे देख सकते हैं कि अगर आप गोरखपुर से दिल्ली के लिए टिकट लेते हैं तो उस पर आपको जी एन डब्ल्यू एल लिखा होता है। अगर उसी ट्रेन के लिए अगर आप लखनऊ तक के लिए यात्रा करते हैं तो उस पर पी क्यू डब्ल्यू एल लिखा होता है। ओके दोस्तों, अब हम देख लेते हैं कि R L W L ticket क्या होता है।
तो यहीं पे दोस्तों हम नीचे थोड़ा स्क्रॉल करके आ जाएंगे, यहाँ पे बहुत सारी ट्रेनें हैं।
जैसे ये ट्रेन है ग्वालियर बरौनी मेल, तो अब हम यहाँ पे किसी भी टिकट पे क्लिक कर देंगे।
अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है चार अक्टूबर में R L W L twenty seven slash W L twenty five, यानी RLWL का मतलब होता है रिमोट लोकेशन वेटिंग लिस्ट। और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन का मतलब होता है कि RLWL category में कुल ट्वेंटी सेवन टिकट बुक हुआ है और अब तक वेटिंग लिस्ट में ट्वेंटी सेवन लोग हैं, यानी इसका मतलब है कि सिर्फ दो लोगों का टिकट कंफर्म हुआ है और ट्वेंटी फाइव लोग अभी भी वेटिंग लिस्ट में हैं। और अगर आप भी इसी डेट में अपना टिकट बुक करते हैं तो जो आपका नंबर होगा वो ट्वेंटी सिक्स होगा और ट्वेंटी सिक्स लोग अगर टिकट कैंसिल करते हैं तो आपका आपका भी टिकट कंफर्म हो जाएगा।
अब जान लेते हैं इस कैटेगरी का टिकट किन यात्रियों के लिए जारी किया जाता है। तो RLWL category का टिकट उन यात्रियों के लिए जारी किया जाता है जो ट्रेन के प्रारंभिक स्टेशनों तथा अंत के स्टेशनों के बीच में स्थित होते हैं। जैसे ग्वालियर बरौनी मेल है जो कि ग्वालियर से बरौनी के बीच में चलती है, तो उसके बीच में आने वाले स्टेशनों जैसे गोरखपुर, गोंडा, लखनऊ से टिकट बुक करते हैं और आपका टिकट वेटिंग टिकट होता है तो आपके टिकट पे RLWL लिखा हुआ होता है दोस्तों। और अंत में अब ये जान लेते हैं कि टिकट कंफर्मेशन में किस कैटेगरी के टिकटों को प्राथमिकता मिलता है। वैसे तो दोस्तों सभी कैटेगरी के टिकट कंफर्म होते हैं, अगर कंफर्म नहीं होते तो इन्हें बुक भी नहीं किया जाता। आप जानते ही हैं कि टिकटों का कंफर्म होना इस बात पे निर्भर करता है कि कितने टिकट कैंसिल हो रहे हैं। अगर प्राथमिकता की बात की जाए तो GNWL category के टिकटों को प्राथमिकता दिया जाता है क्योंकि इन्हें लंबी दूरी तक यात्रा करना होता है। और एक बात और दोस्तों, अगर चार्ट तैयार होने तक यानी ट्रेन स्टार्ट होने के चार घंटा पहले आपका टिकट कंफर्म नहीं होता है तो अपने आप ये टिकट कैंसिल हो जाता है और आपका जो अमाउंट है दोस्तों, आपके जहां से आपका अमाउंट कटा हुआ है उस अकाउंट में पैसा चला जाता है। अगर एक ही पीएनआर नंबर पे चार लोगों का टिकट है, यानी एक ही टिकट पे चार लोगों का नाम है और एक आदमी का टिकट कंफर्म है और तीन का टिकट कंफर्म नहीं है, तो इस स्थिति में आपका टिकट कैंसिल नहीं होता है। या तो आप चाहें तो यात्रा कर सकते हैं या टिकट को कैंसिल कर सकते हैं। तो के दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि जानकारी अच्छा लगा होगा। तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching this video.